जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग bpsc TRE 2.0 math and science group के बच्चों का जो क्लास सिक्स से एट्थ का पेपर हुआ था उसका cut off डिसाइड करेंगे दोस्तों कि कितना जा सकता है। दोस्तों अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपका नंबर कितना जा रहा है या आपके हिसाब से cut off कितना जा सकता है। मैंने ये cut off दोस्तों जो इस बार बच्चे पेपर दिए हैं उनके हिसाब से, प्लस जो पिछली बार cut off बना था, जैसे जो टीजीटी पीजीटी बच्चे दिए थे उसमें maths science के बच्चे थे, उनका भी थोड़ा कैलकुलेट किया हूँ। प्लस इस बार भी टीजीटी पीजीटी वाले बच्चे सिक्स क्लास सिक्स से एट्थ का पेपर दिए हैं, उनका उनके कारण cut off थोड़ा ज़्यादा जाएगा शुरुआत में। हालांकि जब वेटिंग लिस्ट आएगा तो हो सकता है कम जाए, क्योंकि जब टीजीटी पीजीटी वाले उसमें चले जाएंगे तो एक क्लास सिक्स एट का क्लास मतलब छूट जाएगा सीट, तो इससे आपका cut off कम जा सकता है। लेकिन शुरुआती cut off जो रहेगा आपको मैं दिखाता हूँ क्या, क्या रहेगा। आप देखिए, आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं जैसे you are mail का जो होगा वो बहत्तर नंबर जाएगा, प्लस माइनस तीन आप कर सकते हैं कि बहत्तर से प्लस तीन पचहत्तर भी जा सकता है या तो सिक्सटी नाइन भी जा सकता है, उनहत्तर भी जा सकता है। और अगर you are female का आप देखेंगे तो इस आपका पैंसठ जाएगा, प्लस माइनस आप तीन कर सकते हैं। जैसे प्लस तीन करेंगे तो अड़सठ नंबर जाएगा और माइनस तीन करेंगे तो आपका आ, आ, क्या कहते हैं बासठ नंबर हो जाएगा। ये आपका जा सकता है you are female का। अगर ई डब्ल्यू एस मेल का आप देखेंगे तो सड़सठ नंबर जा सकता है, प्लस माइनस तीन आप कर सकते हैं उसमें। और ई डब्ल्यू एस फीमेल का आप देखेंगे तो आपका इकसठ नंबर जा सकता है, प्लस माइनस तीन उसमें भी आप कर लीजिए कि मतलब इतने अंदर हो सकता है, इकसठ से चौंसठ के बीच में हो सकता है। उसके बाद आप ओ बी सी जो बिहार में ई बी सी होता है, मेल का आपका पैंसठ नंबर जा सकता है और ई बी सी फीमेल का जो होता है आपका अट्ठावन नंबर जा सकता है cut off जो जाएगा। एस सी मेल का आप देख लीजिए पचपन नंबर जा सकता है, प्लस माइनस तीन उसमें आप कर लीजिए। और एस सी का फीमेल का जो है वो आपका उनचास नंबर जा सकता है, प्लस माइनस तीन आप कर सकते हैं दोस्तों। अगर आप एस टी का दोस्तों मेल का देखेंगे तो आपका फोर्टी फाइव नंबर ही जाएगा, प्लस माइनस तीन आप देख लीजिए कर लीजिएगा। जैसे फोर्टी फाइव से प्लस तीन करेंगे तो फोर्टी एट हो जाएगा, माइनस तीन करेंगे तो फोर्टी टू हो जाएगा, तो मतलब फोर्टी टू से फोर्टी एट के बीच में आपका cut off रह सकता है। इसके प्लस तीन माइनस का यही मतलब है। जैसे ये है तो ये है सेवेंटी फाइव से सिक्सटी नाइन के बीच हो सकता है you are का cut off, मेरा ये कहने का मतलब है। और एस टी का आप देखेंगे फीमेल तो thirty nine plus minus three जा सकता है, या दोस्तों हो सकता है इस पर एन ए लिख कर आए कि आपको जितने बच्चे मिल जाएंगे उनको ले ले, क्योंकि मैंने देखा है पिछला cut off जो निकला था बहुत से जो कैटेगरी थी उसमें एन ए एन ए लिखा था, मतलब ये था कि आप वैकेंसी भरने के बच्चे मिल ही नहीं रहे थे उनको, इसीलिए उन्होंने cut off ही नहीं लिखा, बस केवल उतने पर्याप्त बच्चों को ले लिया जितने थोड़ा अच्छा नंबर लाए थे। इसलिए दोस्तों मेरे हिसाब से ये cut off बीपीएससी का जा सकता है। अगर आप सहमत हैं तो आप वीडियो लाइक कीजिए और इसको सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल। धन्यवाद।